स्वागत है आपका Hindi mast movies चैनल पर। आज हम the silent sea के एपिसोड 4 के बारे में बात करने वाले हैं, तो चलिए शुरू करते हैं। एपिसोड की शुरुआत होती है एक फ्लैशबैक से, जहां पर कैप्टन हैन अपनी बेटी से मिलने हॉस्पिटल जाता है क्योंकि उसकी तबीयत ठीक नहीं है। डॉक्टर बोलती है कि उसको बहुत सारे पानी की जरूरत है, पर उसका कैटेगरी कम होने के कारण वो पानी को अफोर्ड नहीं कर पा रहा। उसी के वजह से वो मून मिशन पर आने के लिए तैयार हो गया है। कहानी अभी करंट सीन पे आती है, जहाँ पे कैप्टन कम्युनिकेशन चैनल रीस्टार्ट करने के लिए लिफ्ट को ऊपर की ओर लेकर जाने स्विच ऑन करता है, पर वो स्विच काम नहीं करता। इसकी वजह से कैप्टन हैन खुद नीचे जाने तैयार हो जाता है ताकि वो कम्युनिकेशन चैनल को रीस्टार्ट कर सके। वो धीरे से रस्सी के सहारे नीचे की ओर जाता है और हम देखते हैं कि सडनली लिफ्ट ऊपर की ओर आना शुरू करता है। कैप्टन लकीली बच निकलता है। लिफ्ट ऊपर के दीवार से टकराता है और नीचे की ओर गिरने लगता है। कैप्टन जैसे तैसे करके फिर से एस्केप हो जाता है, पर इसी दौरान कैप्टन के ऑक्सीजन टैंक ब्रेक हो जाता है और अभी उसको कम ऑक्सीजन में ही सब काम करना पड़ेगा। वो कम्युनिकेशन चैनल को जैसे तैसे करके शुरू करता है और ऑक्सीजन कम होने के कारण बेहोश हो जाता है। यहाँ पे मैंने एक नोटिस किया है, मून पे तो ग्रेविटी कम है, पर वो लिफ्ट नीचे की ओर कैसे गिरा? क्या आप इस सवाल के जवाब को जानते हैं? अगर जानते हैं तो comment सेक्शन में जरूर बताइए। बाकी के टीम मेंबर्स कैप्टन के पास आकर उसको स्पेस स्टेशन ले जाके ऑक्सीजन देते हैं और कैप्टन बच जाता है। टीम देखती है कि कम्युनिकेशन चैनल अभी भी वर्क नहीं कर रहा, पर सिस्टम एक सिग्नल को कैच करता है जो एक डिवाइस से मिला है और वो डिवाइस का लोकेशन स्टोरेज रूम 3 में है। सब वहाँ पे पहुँचते हैं और ली के पॉकेट चेक करने पर कैप्टन को एक डिवाइस मिलता है। उसको समझ आता है कि ली एक जासूस है और वो एनिमीज को सारे अपडेट्स भेज रहा है ताकि उनको कैप्सूल मिल सके। वो वापस कमांड सेंटर आते हैं और इंजीनियर उस डिवाइस से कुछ ट्राई करता है और कम्युनिकेशन चैनल वर्क करने लगता है। तुरंत कैप्टन हैन डायरेक्टर कॉय से बात करता है और अपने टीम में रहे जासूस और उस क्रिएचर के बारे में इन्फॉर्म करता है। डायरेक्टर कॉय उस क्रिएचर को पकड़ने बोलती है क्योंकि उनके लिए कैप्सूल बहुत इंपॉर्टेंट है। कैप्टन हैन डायरेक्टर कॉय से पूछता है कि वो उन सबसे क्या छुपा रही है, वहाँ पे सच में कोई क्रिएचर है या वो कोई सर्वाइवर है। कॉय हंसती है और बोलती है कि स्पेस स्टेशन 5 साल से बंद है और उसको डॉक्टर संग के थियरी को विश्वास न करने को बोलती है। कैप्टन उसको लेवल 1 का एक्सेस पूछता है ताकि वो डोर ओपन करके उस क्रिएचर को पकड़ सके। कॉय एक्सेस देने के लिए हाँ बोलती है। डॉक्टर सुंग डॉक्टर होंग के साथ ब्लड सैंपल्स में वायरस और बैक्टीरिया के लिए चेक करती है, पर उनको कुछ भी नहीं दिखता, सब कुछ नॉर्मल रहता है। डॉक्टर सुंग को तभी एक आइडिया आता है। वो लूनार वाटर पे वार्म ब्लड डालती है। ब्लड से रिएक्ट होते ही लूनार वाटर बहुत बार मल्टीप्लाई हो जाता है। डॉक्टर होंग तुरंत उसको फ्रीज कर देती है ताकि सब उस पानी से एक्सपोज ना हो। फ्रीज होते ही वाटर मल्टीप्लाई होना बंद कर देता है। इस एक्सपेरिमेंट से सब समझते हैं कि कोल्ड कंडीशंस में वाटर का मल्टीप्लिकेशन रुक जाता है।
इस बारे में सोचते हुए डॉक्टर सुंग बाहर आती है और वहाँ पे उसको एक खुफिया दरवाजा मिलता है और फ्लोर पे लाइट्स ऑन रहते हैं। वो समझ जाती है कि वही लूना स्टोरेज स्पेस है, पर उसको ओपन करने के लिए लेवल वन का एक्सेस चाहिए जो उसके पास नहीं है। दूसरी तरफ हम देखते हैं कि डायरेक्टर कॉय कैप्टन के कहने पर सबको लेवल वन का एक्सेस दे देती है। उसी समय डॉक्टर सुंग आती है और अपने एक्सपेरिमेंट के बारे में कैप्टन को बताती है। तभी कहानी में एक छोटा सा फ्लैशबैक दिखाया जाता है जिधर डायरेक्टर कॉय कैप्टन को मून मिशन के बारे में एक्सप्लेन करती है और बोलती है कि उनको वहाँ पे लूनर वाटर मिला है। यही बात वो सबको बताता है। सब कैप्टन पर गुस्सा होते हैं और बोलते हैं कि उसने अब तक ये बात उनसे क्यों छुपाई। वो उनसे बोलता है कि वो एक सीक्रेट है। डॉक्टर सुंग कैप्टन को लूना प्रोजेक्ट के बारे में बोलती है जिसके बारे में उसके सिस्टर ने उसको कॉल किया था और सीक्रेट लूना डोर के बारे में भी बोलती है। ये सुनकर कैप्टन वो डोर ओपन करता है। अंदर जाते ही उनको रास्ते में एक छोटा सा प्लांट दिखाई देता है। वो उस प्लांट को देखते हैं और नीचे का स्टोरेज ओपन करते हैं। वो देखते हैं कि अंदर बहुत सारे प्लांट्स हैं। यहीं पे हमारा एपिसोड फोर खत्म होता है। ऐसा क्या है उस लूना स्टोरेज रूम में? क्या क्रिएचर कोई एलियन है? जाने के लिए देखिए एपिसोड फाइव जो एंड स्क्रीन पे रहेगा या जल्दी ही अपलोड होगा।